क्यों दुरूब का सामने गिड़ गिड़ आ रहा है आज श्रम नहीं लग रहा है और बाद में गुंगुन का भाई भी आ है गुंगुन का भाई भी आ के बोल रहा है दुरूब जो किया है सही किया है हाई हेलो गैज वलकन टू भाई मिस्टर रूफूल गुलस गैज आज के हुए मैं आप लुक को बता रहा हुआ आज गुंगुन इतना परेशान है परेशान हो के दुरूब को फोन करने के बाद दुरूब आने के बाद दुरूब का पेर पकड़ के माफी वांग रहा है तुम भी नहीं सुना आज क्यों दुरूब का पेर पकड़ रहा है तुमको शरम नहीं लग रहा है और बोल रहा है जो करना है मेरे साथ करो तो मैं दुरूब को बोल रहा हूँ उसको भी जेल पे वेजो और समर का मा को भी जेल पे वेजो उसका तो शरम नहीं है गर पे बी तो समर और गुंगुन सही है तो आज क्यों दुरुप का सामने गिड़ गिड़ा रहा है आज शरम नहीं लग रहा है और बाद में गुंगुन का बाई भी आया है गुंगुन का बाई भी आके बोल रहा है दुरुप जो किया है सही किया है साथ पर समर का मा को भी जेल बेजना चाहिए उसका तो शरम नहीं है वो पहले से गर खराब करकर रखा है गुनगुन को जगा दे रहा है और समर गुनगुन को ला रहा है मतलब उसका शरम नहीं लग रहा है इतना बेशरम आवरत है क्या बोलू उसको तो सब गाली दे रहा है फिर भी उसको शरम नहीं लग रहा है आज लड़का के लिए रो रहा है आज क्यों लड़का के लिए रो रहा है आज गलती आख पे नहीं आ रहा है क्या पेर को एक चीज बताओ आज शर्षमा उतर गया है क आज गुनगुन दुरूप का पेर पकड़ के माफी मांग रहा है दुरूप बोल रहा है यह किसका बच्चा है वो तो कुला मैदान पे बोल रहा है समर का बच्चा है फिर भी उसका शरम नहीं आ रहा है बेशरम आवरत है उसका माबाब का भी शरम नहीं आ रहा है इतना शर्म आवरत जो कि आखे के कुछ सो भी बोलता किसी का घर पर सेमिल मेलु करपरां करता ला तो कि कि लुटिक को मिलते रहेगा